Did you know पहली selfie किसने और कब ली थी? और ये दोनों समुद्र आपस में मिलते क्यों नहीं? और चांद पर पहला टॉयलेट करने वाला व्यक्ति कौन था? यह कितना सच है और कितना झूठ? तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक, क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे ही interesting facts.
Number 10.
World की पहली selfie अठारह में ली गई थी, जिसे लेने वाले रॉबर्ट कॉर्नेलियस थे। उन्होंने यह करने के लिए पहले लेंस कैप को खोलकर फिर एक मिनट से अधिक समय के लिए फ्रेम में दौड़ते हुए और फिर लेंस को कवर करके अपनी पिक्चर कैप्चर की। ये पूरा प्रोसेस करने के लिए उनको तीन मिनट का समय लगा था।
Number 9.
Did you know capsule का खोल या कवर किस चीज से बना होता है? कुछ लोगों को यह बात सुनकर अजीब लग सकता है। कैप्सूल का खोल मुलायम और सॉफ्ट दिखता है। इसे बनाने के लिए जिलेटिन का यूज किया जाता है। ये जिलेटिन जानवरों में पाया जाता है। जिलेटिन बनाने के लिए सुअर और बैल की बड़ी आंत और हड्डी का इस्तेमाल किया जाता है। इसे नॉन वेजिटेरियन और वेजिटेरियन दोनों तरह के लोग यूज करते हैं। इंडिया में 98% कैप्सूल इसी जिलेटिन से बनाए जाते हैं, लेकिन अब इंडिया में पेड़ पौधों के सोल्यूशन से इस कैप्सूल बनाए जाएंगे।
Number 8.
आप लोगों ने इंडिया का national anthem, national bird, national flower सुना होगा। क्या आपने कभी सुना है इंडिया का नेशनल कलर कौन सा है? जी हाँ, इंडिया का नेशनल कलर है सैफरॉन, जो केसर का रंग होता है।
Number 7.
Did you know COLD की full form क्या होती है? COLD की full form होती है chronic obstructive lungs disease.
Number 6.
South Africa दुनिया की एक ऐसी कंट्री है जिसकी तीन राजधानियां हैं, जिसमें एक प्रेटोरिया है जो एग्जीक्यूटिव कैपिटल है, दूसरी ब्लूमफोंटेन जो जुडिशियल कैपिटल में स्थित है और तीसरी लेजिस्लेटिव यानी विधायी राजधानी जो केप टाउन में स्थित है।
Number 5.
आपने दो महासागर मिलते तो देखे ही होंगे, Atlantic ocean और pacific ocean का पानी जिस जगह मिलता है वह पानी मिक्स क्यों नहीं होता? ऐसा इसलिए हो पाता है क्योंकि अलास्का से जो पानी निकलता है वह हिम नदी और ग्लेशियर का ठंडा पानी होता है, जिसकी water density, temperature और लवणता में अंतर होता है। वहीं pacific ocean का पानी थोड़ा गर्म होता है, जिसे देखने में यह लगता है कि यह पानी आपस में मिलता नहीं। यह दोनों पानी आपस में मुश्किल से ही मिक्स होते हैं।
Number 4.
Potoo नाम का एक बर्ड जो लकड़ी होने का दिखावा करता है। ऐसा वह इसलिए करते हैं ताकि वह अपने शिकारियों से छिप सकें। वह ऐसा करते हुए खुद को एक एंगल पर रखते हैं और अपनी आंखों को बंद करके स्थिर रहते हैं, जिससे वह एक लकड़ी की तरह दिखाई देते हैं।
Number 3.
एक ऐसा हाईवे जिसे स्वर्ग का हाईवे कहा जाता है, Wyoming नाम का हाईवे जो यूनाइटेड स्टेट में है, इसे the highway of heaven कहा जाता है, क्योंकि इसे देखने पर एक ऐसा इल्यूजन बनता है जिससे लगता है कि यह रोड हेवन की ओर जा रही है।
Number 2.
कभी आपने ऐसी जगह के बारे में सुना है जहाँ कभी बारिश नहीं होती? अब आप कहेंगे वो जगह रेगिस्तान में होगी। वो जगह रेगिस्तान में नहीं है। यह जगह Yemen की राजधानी sana के पश्चिम में मना के हरज क्षेत्र में स्थित है। इस गांव का नाम al Hutayb है। इस गांव की खास बात यह है कि यहाँ कभी बारिश नहीं होती। उसकी वजह यह गांव एक पहाड़ी पर बसा है, जिससे यह बादल गांव के नीचे ही बनते हैं और वहीं बरसते हैं।
Number 1.
चांद पर पहले कदम रखने वाले व्यक्ति का नाम तो सबको पता ही होगा। Did you know चांद पर पहले टॉयलेट करने वाला इंसान कौन था? चांद पर पहला टॉयलेट करने वाला इंसान buzz aldrin था। चांद पर कदम रखने वाले दूसरे व्यक्ति buzz aldrin थे और buzz aldrin चंद्रमा पर टॉयलेट करने वाले पहला इंसान होने का दावा करते हैं। National air and space museum के स्पेस हिस्ट्री डिपार्टमेंट के क्यूरेटर टीसेल मुइन हारमनी ने पॉप्सी को बताया, एक हिस्टोरिकल मिशन में उनकी भूमिका के बारे में इंटरव्यू में वह अक्सर यह चर्चा का विषय होता है, लेकिन टॉयलेट किसी प्लान के अनुसार नहीं होता। मुइन हारमनी बताते हैं, अनफॉर्चुनेट बात यह है कि जब चंद्रमा पर लूनर मॉड्यूल उतरा तो वह इतनी धीरे से उतरा कि मॉड्यूल आवश्यकता अनुसार कंप्रेस नहीं हो सका। नतीजतन जो मॉड्यूल सतह से एक छोटा कदम रखता था वह एक विशाल छलांग से अधिक था। उस एक कदम के झटके में एल्ड्रिन का यूरिन कलेक्शन डिवाइस टूट गया और वह चांद की सतह पर गिर गया। और दूसरी कहानी यह कहती है कि उनका यूरिन कलेक्शन डिवाइस टूटने के बाद वह टॉयलेट जहां जाना चाहिए था वहां जाने के बजाय उनके जूते में जमा हो गया। और वह यह कहती हैं कि जब वह चंद्रमा के चारों ओर चला गया तो वह चारों ओर स्लोशिंग कर रहा था। अब इन दोनों कहानियों में सवाल यह उठता है कि जब उनका यूरिन डिवाइस टूटा और उनके जूते में जो तरल गया वह चंद्रमा की सतह पर कैसे गया? उसके लिए उनके स्पेस सूट के शूज़ में छेद होना चाहिए। दोनों ही कारणों में उनके स्पेस सूट में छेद होना चाहिए। अगर उनके स्पेस सूट में छेद था तो वह जिंदा कैसे थे? आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके बताएं।